दोस्तों, अभी तक आप आलू की सब्ज़ी को सिंपल तरीके से ही बना रहे हो। चलिए आज के इस वीडियो के अंदर बिल्कुल डिफरेंट और बिल्कुल अलग तरीके से आपको आलू की सब्ज़ी बनाकर खिलाने वाले हैं, क्योंकि ये एक लाजवाब और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन बनकर और टेस्टी होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आलू को बॉईल कर लेना है और उसके साथ चने को भी रख लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है बारी बारी से आपको आलू को छील लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से छीलने के बाद आपको क्या करना है, कांटे वाली चम्मच की मदद से कुछ इस तरीके से आपको तैयार कर लेना है। लेकिन आप लोगों में से कुछ लोगों को पता होगा कि हम आलू में इस तरीके से छेद क्यों कर रहे हैं। जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि अभी थोड़ी देर में इसको हम फ्राई करने वाले हैं तेल के साथ और उसमें हम नमक भी डालेंगे, जिससे इसके अंदर नमक चला जाएगा और आलू हमारे नमकीन हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, फ्राई कर लेना है। और आलू के अंदर तो हमने छेद कर दिया था ऑलरेडी पहले से ही। अब ये देखिए दोस्तों, हम इसके साथ फ्राई करेंगे और थोड़ी देर फ्राई करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे ही थोड़ा थोड़ा लाल होना शुरू हो जाएगा आपको क्या करना है, इसके अंदर नमक डाल देना है, जिससे नमकीन आलू तैयार हो जाए। और ये देखिए नमक डालना शुरू कर दिया, थोड़ा सा आलू भी लाल हो चुका है। अब आप क्या करना है, आपको थोड़ी देर में इसको निकाल लेना है, थोड़ा सा और फ्राई करना है इसको, थोड़ा सा और लाल करना है। और जैसे ये पूरी तरीके से लाल हो जाती है आपको क्या करना है, प्लेट में निकाल लेना है। आप चाहें तो इसको कटिंग भी कर सकते हैं या फिर आप कुछ इस तरीके से भी बना सकते हैं, जिससे काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बढ़िया स्वाद आने वाला है इस आलू की रेसिपी के अंदर। तो चलिए आलू हमारे पास आ चुका है। अब आपको क्या करना है, कुकिंग पैन लेना है और उसके अंदर भी ऑयल डाल देना है। अब ऑयल डाल दिया, इसके अंदर आप जीरा डाल दीजिए। जीरा डालने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको डाल देना है प्याज। अब पहले जीरा को आप पका लीजिए और प्याज हम इसके बाद हम डालने वाले हैं। ये देखिए हमने प्याज भी इसके अंदर डाल दिया। अब आपको क्या करना है, ये देखिए हमने अदरक की भी कटिंग कर रखी है, तो बारी बारी से आपको सारा चीज़ डालना है इसके अंदर। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा प्याज को आप फ्राई कीजिए और फ्राई जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको सारे मटेरियल को इसके अंदर डालना है। तो चलिए प्याज को हम फ्राई कर लेते हैं और उसके बाद हम बारी बारी से इसके अंदर सारा मटेरियल की जो हमने कटिंग करके रखा है वो हम डालना शुरू कर देंगे। फिर उसके बाद हमने लाल मिर्च डाल दी, दो हरी मिर्च भी डाल दी और फिर उसके बाद इसके अंदर हमने डाल दिया अदरक को और फिर उसके बाद हमने डाल दिया इसके अंदर लहसुन को। और आप लोगों को पता ही होगा लहसुन का फ्लेवर जो है काफ़ी अच्छा रहता है, काफ़ी टेस्टी रहता है। तो चलिए लहसुन को भी हमने फ्राई करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे ये फ्राई होना शुरू हो चुका है। जैसे जैसे इसमें लाल कलर चढ़ता जाएगा फिर उसके बाद इसके अंदर डाल देना खड़े गरम मसाले। हालांकि आप पहले भी डाल सकते थे, लेकिन कुछ इस तरीके से भी हमने खड़े गरम मसाले डाल दिए। और आप लोगों को पता ही होगा खड़े गरम मसाले में आपको क्या-क्या रखना है, तो आप अपने चॉइस के हिसाब से खड़े गरम मसाले रख लेना। उसके बाद इसके अंदर आपको चने डाल देना है। आप दोस्तों अभी तक साबुत आलू और चने की सब्ज़ी बनाए होंगे, लेकिन आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से आलू की सब्ज़ी, जो कि आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। उसके बाद लास्ट में आपको डाल देना है इसके अंदर टमाटर और फिर उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको और फ्राई करेंगे, करीबन पाँच से सात मिनट के लिए और फ्राई करेंगे। जैसे ही फ्राई कंप्लीट होता है आपको क्या करना है, इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। और ये जब तक ठंडा होता है आपको क्या करना है, साइड में मसाला तैयार कर लेना है। आप कौन सा मसाला तैयार करना है, आप ये देखिए छोटी सी बाउल लेना है, उसके अंदर आपको हल्दी डाल देना है। उसके बाद इसके अंदर डाल देना है धनिया पाउडर। उसके बाद आपको डाल देना है इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर।
आप अपने चॉइस के हिसाब से मसाले को तैयार कर सकते हैं। जीरा पाउडर ले लिया है तो कुछ इस तरीके से हमने पाउडर को ले लिया और ये देख सकते हैं मसाले को हम तैयार कर रहे हैं और इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे। अब इसको हम मिलाएंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए अब ये भी मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब क्या होने वाला है आगे ये आपको सबसे अच्छे तरीके से जानना है, क्योंकि यहाँ से अब मेन मुद्दे की सब्जी इस रेसिपी को तैयार करने वाला है जो कि काफ़ी बढ़िया तरीके से तैयार होगा। आपको क्या करना है, मिक्सी के जार लेना है और ये जैसे ठंडा होता है आपको क्या करना है, मिक्सी के जार के अंदर डालकर इसको अच्छी तरीके से इसको पीस लेना है। फिर इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी डाल दिए। अब हम क्या करेंगे इसको दोस्तों, देखिए पीस कर हमारे सामने तैयार हो चुका है। अब ये देखिए हमारा तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, लास्ट स्टेप में कुकिंग पैन को गैस पे चढ़ा लिया। उसके बाद इसके अंदर ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद इसके अंदर डाल देंगे जीरा और जीरा डालने के बाद इसमें अच्छा टेस्ट लाने के लिए हम डाल देंगे पतरज, जिसको कि तेज पत्ता भी कहा जाता है। लेकिन आप ज़रूर बताना आपके स्टेट में इसको क्या कहा जाता है, तो कमेंट में ज़रूर बताना। उसके बाद इसके अंदर डाल दिया हमें एक हरी मिर्च, अच्छा फ्लेवर लाने के लिए, अच्छा टेस्ट लाने के लिए इसके अंदर हरी मिर्च भी डाल दिया। अब जैसे ही तैयार होता है आपको क्या करना है, इसके अंदर जो हमने मसाला तैयार किया था बाउल के अंदर वो इसके अंदर डाल देना है। लेकिन इस बीच आपको गैस से थोड़ी सी दूरी बना के रखना है, क्योंकि ये ज़्यादा फ्राई हो जाता है, ज़्यादा उछलना तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा गैस से दूरी बना कर रखना है। अब ये देखिए जैसे ही ये फ्राई होता है थोड़ा देर के लिए, फिर इसके अंदर आपको क्या करना है, जो हमने मसाला तैयार किया था, जो हमने प्याज को फ्राई किया था, वो इसके अंदर डाल देना है। ये देखिए ये डालने के बाद आपको क्या करना है, इसको थोड़ी देर के लिए आपको और फ्राई करना है। ये देखिए अच्छा टेस्ट आ चुका है, अच्छा फ्लेवर आ चुका है। यहाँ से आपको सुगंध से ही पता चलेगा, यानी इसकी जो खुशबू है वो काफ़ी अच्छी खासी और काफ़ी बढ़िया आ रहा है, जिसके जो कि मैं आपके साथ साझा भी नहीं कर सकता, इतना बढ़िया इसके अंदर से खुशबू आ रहा है। जो मिक्सी के अंदर बचा हुआ था दोस्तों, उसके साथ आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसके अंदर पानी भी डाल देना है और फिर इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। जैसे जैसे आप फ्राई करते जाओगे इसमें देखोगे एक अच्छा फ्लेवर आता जाएगा, इसके अंदर एक अच्छा टेस्ट आता जाएगा और सामने देखोगे एक अच्छा कलर आता जाएगा। तो इसके अंदर आपने टेस्ट के अनुसार आपको नमक भी डाल देना है। अभी तक हमने इसके अंदर नमक नहीं डाला था, तो अब आपको नमक भी डाल देना है और फिर इसके बाद इसको अच्छी तरीके से आपको मिला लेना है। जैसे ही मिलकर तैयार होता है आप देखोगे थोड़ी देर में इसके अंदर उबाल आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही उबाल आता है आपको क्या करना है, इसके अंदर दही डाल देना है। अब दही को अच्छी तरीके से आपको मिला लेना है। दही हमने इसलिए डाला क्योंकि इसके अंदर से एक अच्छा सा टेस्ट आ चुके, चटपटा बन सके और ये देखने में भी काफ़ी अच्छा खासा बन सके। तो ये देखिए दही डाल दिए इसके अंदर। अब ये देखिए जैसे ही इसके अंदर दूसरा उबाल आना शुरू हुआ, अब जो हमने आलू को फ्राई किया था वो इसके अंदर डाल देना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था इसको कटिंग करके भी आप डाल सकते हैं, लेकिन कुछ इस तरीके से हमने इसको अंडे की आकार में ही डाल दिया है। फिर इसके बाद इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे और ढकने के बाद इसको करीबन पाँच मिनट के बाद हमने निकाला है और ये पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पे।
अब ये देख सकते हैं पूरी तरीके से तैयार हो चुका है, लेकिन इसको थोड़ी देर के लिए और हम तैयार करेंगे, फ्राई करेंगे और फिर इसके बाद देखोगे जैसे ये तैयार हो चुका है, आपको इसके ऊपर क्या करना है, कस्तूरी मेथी या फिर आपको धनिया पत्ता इसके अंदर डाल देना है ताकि देखने में अच्छा लगे और धनिया पत्ता से स्वाद भी अच्छा आता है, कस्तूरी मेथी से भी काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है, काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है। तो हमने इसके अंदर कस्तूरी मेथी डाल दिया इसके ऊपर। तो कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको सब करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से तैयार हो चुका है। बाकी आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।